देखे, question है, gate 2024 electrical engineering, question कह रहा है, कि इन में से कौन से matrices का inverse exist करेगा, आप जानते हो, inverse exist करने के लिए, उस matrix का determinant not equal to 0 होना चाहिए, यही मेरे पास condition पता है, अब आप देखो, पहले option D देख लेते हैं, अगर हम इसमें 3 factor out करने इस row से, तो आप देखो, 1, 4 और 8 बनेगा, जो के row क बराबर हो जाएगा, तो इसलिए इसका determinant 0 हो जाएगा, अब यह option देखिए, ठीके, इसमें अगर हम 0.5 इस row में multiply कर दें, यह 0.5, 2 और 4 बन जागा, 2 row बराबर, इसका determinant भी 0, तो यह भी नहीं होगा, अब इसमें आप देखिए, इसमें अगर हम 2 से divide करें, अगर हम इस row को 1, 2, और 3 जो की R1 के बराबर हो जाएगा, 1st row के बराबर, इसका भी determinant 0, यह भी नहीं, तो जब अब naturally देखो, 3 option eliminate कर दें, तो automatically option है, correct हो जाएगा, आप ऐसे भी देखिलो, कभी भी कोई भी common से multiply करो, यह divide करो, कभी भी कोई row बराबर आपस में नहीं होगे, नहीं column, तो इस